आज नहीं से सब्सक्राइब आप इंस्टिश्ट्यूशन में आप सभी छात्रों का स्वागत है आज हम लोग एनाटामी और फिजियोलाजी में पढ़ेंगे नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र हम लोग नर्वस सिस्टम के बारे में आज जानेंगे जो कि बहुत ही इंपार्टेंट चेप्टर है इशे भी रिखा जाए, तो नर्वस सिस्टम का जो है क्यान लोग के लिए तिया उश्यक है मेडिकल साइंस के इस्टूडिन्ट के लिए आप सभी लोग के लिए क्योंकि सरीर के हर क्रिया विधी जो है नर्वस सिस्टम द्वारा ही रेउलेट होती है चलना फिरना खाना उठना बैटना सारी प्रक्रियाएं जो है कौन करता है हमारा नर्वस सिस्टम करता है तंत्र का तंत्र करता है तो आते हैं नर्वस सिस्टम पर तंत्र करता है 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 तंत्र क सब्सक्राइब आते हैं डिफिनिशन को डिफिनिशन नर्वस सिस्टम होता क्या है वाट इज नर्वस सिस्टम नर्वस सिस्टम को हम लोग हिंदी में कहते हैं तंत्र का तंत्र तंत्र का तंत्र मनुष्य शरीर की वाट सिस्टम है तंत्र का प्रलावी है जो की जिससे कि मनुष्य सोचने समझने याद करने का कारे करता है तथा साथ ही साथ जो है शारीरिक क्रिया विर्यों का भी नियंत्र करता है अर्था शरीर की वाट तंत्र का प्रलावी जिसके द्वारा मनुष्य सोचने समझने याद करने तथा साथ ही साथ जो है शरीर की प्रिया विर्यों का समन्वेन करता है उस सिस्टम को नर्वस सिस्टम करते हैं जो हम लोग जो है जो कुछ भी पढ़ते हैं सुचते हैं याद करते हैं यह सब नर्वस सिस्टम के द्वारा होता है हमारा चलना बैटना उठना खाना सारी क्रिया जो है नर्वस सिस्टम के द्वारा ही होती है और इस नर्वस सिस्टम में जो शिल पाए जाते हैं क्ama कि उसको हम लोग निूरांज करते हैं। निरंस ह Edwards अनुरांस से न्यूरों बनाए तो तो ना EB всего кт लाते हैं में डेश्रिक एक डिपनेशन अपके उनने देखा अब नर्ए सिस्ट्वम जो है पुरे शरीर में फैदा हुआ है ब्राइन से लेक जख टक करके करेंगे उख शरीर में इस्टम फैला हुआ है जिससे की है路 तो करते हैं को परले हम झेक्टे कि उनको सबते हैं कि गया व्युक्त थाग करेंगे मुझिखे ऑग्राइण करेंगे इसे में बता देब आपको कि नर्रसlasen में कौम कौन से भागाते हैं कि लेपिंग करते हैं कि देखिए हमारा पूरा शेर है यह हमारा यह पूरा शेर है जुश्का अपने प्रहना है इस तरह से इस्था चर्वना हुआ है यह मुख भुगा है और शेर हैं अब यह सबसे ऊपर वला सकते हैं कि अब यह कर देखिए और शीना में कि और जो है कि यह कि अब यह समझें प्रक्तिकली अबीं इसपर करें यह इसको निचे आप दहने कि मुलायंग कर दो है पहला हुआ जालो तरफ वो ही हमारा जो है ब्रेन और उसी ब्रेन से तंत्र काइम करती है कि आदि एक शिस्टम बनाती है और ऊसको हम रोप्रात MA ये और बोलेत करता है पा उसके नीचे यह आए इसका पर्रैक से फित्लिक घीलन पहुर्च पह साथहे एक cláss मिरेंजी लेयर ब्रेण को जो है यह लेयर ब्रेंड को जो है बारी इत्ष्ण से और समाम चीजों से शुग इसकी रच्षा करता है इसी में सुजव बिजाती है तो दिश्व्यू फॉर्फंड लूंग करते हैं लुदियु जो इसी में सुजब करते हैं । मेनेंडी लेयर से मेनेंडाइटिस मेनेंडी लेयर में इस तरह की रशनाया इस मों पते हैं सलकस इस में दो है, सबकस में भी दो है, एक जो उभ्रावर रखे उसको सलकस करते हैं और जो नीचे धर्षा हुआ इस तरह सब्झाग है, उसकों क्या कते हैं? उसको कते हैं, ग्राइपा, खिक है, यह जो आप पेख रहे हैं, फोटी सी वेजना हैं उसके बाते हैं, इसको अम्रोप पते हैं? Cerebalum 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 यह पिछले brain का हिंड brain का एक पार्ट है और यह जो इस तरह से रशना नटा करके ऐसे आई है और जिदान से भी ऐसे आई है इसको अम्रोप क्या करते हैं? इसको म्रोप कते हैं? इसको म्रोप कते हैं? Alright, spinal card spinal card spinal card spinal card इसको आई स्पाइन स्पाइन काइन स्पाइन एक सिंपल स्हामने रजना बना गिया है ताकि आपको पढ़ने में दिकत नो हो इस पूरे ब्रेंद के ग्लासिफिकेशन पर में। कितने भागों में बाटा गया है। ठीक है डिवजन कितना डिवजन किया गया है इसका तो हम देख रहे हैं यह प्रेंड जो है उपर है उसको बाद जो है यहां से हमारा इस्पाइनल कार्ड निकला हुआ है जो कि रेड की हड़ी से लगा हुआ चला जाता है पीछे तक यल टू तक उसकी भी हम रशना भी मिलाएंगे कले हम समझते क्लासिफिकेशन को तो क्लासिफिकेशन आप नर्वर सिस्टम नर्वर सिस्टम इसको हमने दो भाग में डिवाइड कर दिया पले दो भाग में डिवाइड होगे कि दो हमको में इसको डिवाइड कर दिया इसको करें सेरेब्रो इस्पाइनल नर्वर्ष शिस्टम और यह विज़ार है इसको बते हैं आटो नमस आटो नमस आटो नमस आटो नमस नर्वर्ष शिस्टम पुरे नर्वर्ष शिस्टम को दो भाग में डिवाइड किया कि आटो एक है सेरेब्रो इस्पाइनल नर्वर्ष शिस्टम इसका मतलब क्या बता है शेरेब्रो इस्पाइनल सेरेब्रो में सोता है यह सेरेब्रो में व्रेंद और स्वाइनल में इस्पाइनल काड्ट दोनों मिला तके बना है नर्वस नर्वस स्स्टम1 3 ड्लोग लोग क्यों प्रेंद इस पर नंत्रड़क हो थो यह है एक्षी क्रियाएं, कि liaison, शोता होता है कि जो जो सोता होती है जिस पे ब्रेन बहुत ज़्गें पूरी जो है नियन्तर हला 신 अब आते हैं और आते हैं ताष्द है सभे उस्पार्ण नरो सिस्टम में भी गोबwire ज़्गेंगा कर दिया विए सिर्ण से ए एकош्व इसमें आता है पर आता है ग्रेंड और सेकेंड आता है इस्पाइनल कार्ड इस्पाइनल कार्ड यह दोहरत है हाटे है ठीक है इस से पढ़े पिशलाल को जो इसके बात रखर आने इसमें इससे पढ़े आता है सेंटर नर्व शिस्टम और दुशा आता है पेरी फेरर नर्व शिस्टम पेरी फेर आवरुब दुरा अवाइस को सेंटर नर्वश सिस्ट्रम्, सेंटर नर्वश सिस्टम् जो नर्वश सिस्टम् उसके तो पूरे शिर्स की दूरा है, ळो पूरे शिर्श से समंठ दृत entrepreneurs, जो pariferal इसके जो सदीर से लगा हुआ चालों तरब का दोज पेरी फेरल नर्वर सिस्टम है सेंचर नर्वर सिस्टम को दुबारा दो डिवाइट कर दिया गिया दो थरों एक में आया ब्रेन और दूसरे में आपका आजाएगा ब्रेन दूसरे में आजाएगा इस्पाइनल काड़ इस्पाइनल काड़ है इस्पाइनल काड़ ब्रेन चे हुआ अब हम आते हैं आति नर्वर सिस्टम इसको वी दो भागों में दिवाइटर दिया गया इसमें पहला है सिम्पैसिटिक नर्वोज सिस्टम दूसरा है पैरा सिंपैथिटिक नर्वोज सिस्टम चीफ है यह हमरा क्लासिफिकेशन है टwश सिस्टम को अधीक से सबसे पढ़र में डिवाइड कर दिया ग्या इक हो गया इसम आपने में नर्वो आपने और सीस्टम तुसरा हो गया यह आटो-नमुस नर्वोज सिस्टम को उना दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है एक central nervous system और दूसरा peripheral nervous system अब central nervous system को again divided into parts क्या क्या पर्ला ब्रेन और दूसरा second है spinal card अब second वाला जो डिविजल है आटो नामस nervous system उसको हमने देखा कि दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है इसमें एक है sympathetic nervous system एक parasympathetic nervous system तो हमारे पूरी तंत्र का तंत्र को जो है इस तरह से डिवाइड कर दिया गया और हमको इतना ही बढ़ना है तो सबसे पदेश जो इसकी बात करते हैं तो इसमें central nervous system में हमारा आता है brain brain का structure हमें बना दिया है तो सबसे पदेश में आता है आपका brain झालो छिर champ में हम अखका बाता है आता है इसकते बाता है पला हम अए-बैंग सबसे जो है क volver दे है राता है Eye बीष्पता नहीं हम में हमें ऊो इस हमें है थ्ज। प्रेंट प्रेंट माने होता है मस्तिस्क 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 हम ग्यानते हैं यह हमारा मस्तिस्क है ब्रेंट ब्रेंट शरीट का सेष वाला भाग होता है जिसमें सोचने समझने याद करने की छमता होती है जो और जिसमें जो है शरीट की सारी क्रियाओं को नियंतरब करने की भी छमता होती है ते ब्रेंट को दिखा जाये तो ब्रेंट के तीन पार्ट में डीवाइड किया गया है तो पृरेंट ब्रेंट को लैकिन Live Lazings से इस में के एक कि एक होता है कि ब्रेन को छूशना लाई जाती हैं न कि इस में होता है तो इसमय कोई efनी की तरह इंपल्स पैदा होता है ठीक है इंपल्स जो है पैदा होता है उसको करते हैं इस पंदन पैदा होता है इस पंदन वो इस पंदन जो है आगे बढ़ते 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 जा करके जो है हमारे उसंग को सुचना देती है कि ब्रेन से ये जो है सुचना आई है और नीचे से दो तरकी सुषनायों होती है तो जो पहली होती है उसको हम लोग अबे है उसको हम लोग क्या करते हैं जो नर्व पाया जाता है नर्व के मादम से सुषनाया जाती है नर्व जो क्या होता है सेल से बना हुआ इस्ट्रक्चर होता है तो इसमें एक होता है अफरेंट अफरेंट अफ्रेंट आप अफ्रेंट नौशल एक यह क्या होता है कि यह नीचे से उपर की तरफ आप अफ्रेंट नीचे से ऊपर की तरफ जो है ब्रेंट को सुछना देता है जैसे हमारे हाथ में कील चुप गया, तो यह जो है, यह बैर में कील चुप गया, तो यह सुचना जो है, नीचे से उपर दो है, ब्रेन को देखा कि हमको बैर में भला चीज चुप गया है, दूसरा होता है, इफरेंट ना, इफरेंट, इफरेंट ना, इफरेंट ना, इफरे ले जाती है जैसे कि हमको जो है हमेरे सरी हमको अपने पैर को हटाना है तो यह सुछना ब्रेंट को जो है ब्रेंट जो है ब्रेंट को देती है तो यह इफरेंट नर्व द्वारा होता है तो दो क्रियाएं होती है अब ब्रेंट नर्व और इफरेंट नर्व अब हम आते हैं ब ब्रेंड के पर्ट्स, इडिविजन और ब्रेंड, और रिविजन और पार्ट्स आप ब्रेन पार्ट्स आप ब्रेन तो इसमें एक पार्ट है जुको करते हैं अग्रव मस्तिस्क अग्रव मस्तिस्क नंबर दो है मध्य मस्तिस्क नंबर तील है मध्य मस्तिस्क के बाद पर्ष्ट मस्तिस्क पर्ष्ट मस्तिस्क पुरे ब्रेन को पुरे ब्रेन को तील पार्ट में डिवाइट गया आगे वाले भाग को जो है अग्रमस्तिस्क पीछ वाले भाग को मध्य मस्तिस्क और पीछे वाले भाग को पस्च मस्तिस्क उसमें इसको हमें आता है सेरेब्रहम तो यह टो मेडन है मिरें और इसमें जाए बन हो 미ाइब्रहम सरेब्लह Brazilian यह पार्ट का यह कि यह एड़? अच्छा अब रमस्तिस्क जो है में आपका क्या क्या आता है? हाइपोथेलमस आता है वहरा हाइपोथेलमस आता है और यह करता क्या है? यह सोचने समझने का तारिक करता है अच्छा चीख है? मद मस्तिस्क मद मस्तिस्क अगर मस्तिस्क और पस मस्तिस्क को जोड़ने वाली एक संदशना है इसको मद मस्तिस्क को करते हैं इसमें आपका जो है शेड़नम का थोड़ा सा पार्ट आयेगा आप देख रहे हैं और वीच वाला पार्ट है इसको बीच वाला वोज़न पार्ट आयेगा मद मस्तिस्क में इसके बाद आते हैं पस्तिस्क जिसको स्यर्वलम करते हैं स्यर्वलम काफी इंपार्ट इस्ट्रक्ट्चर है ब्रेन का जिसमें की हम लोग पहेंगे कि इसके स्ट्रक्ट्ट्चर आता है मेडि उलाड आ लोट्वलम कोटा जो कि बहुत cotton पार जाता है उसका क्या आरह या आपको बताते गाले है ठे operative का Works का आ है मस्ट मेनेज करता है arrangement, इसमें आपढ़ने के जादों इनी स्कमें यहां पर एक पीट्यूटी ग्लेंट पर याथ म स्वल्डन इसमें यहां घ्रड़ा तैसे जीसे कि हर्मोन का स्यक्रेशन होता है यहां पर करते हैं जिसको अमंदों करते हैं masterbrand मेडूला अब लूंग गोटा का मुख्यकार क्या है मेडूला अब लूंग गोटा क्या करता है कि कुछ क्रियाओं को नियंत्रित करता है एक जैसे डाजेस्ट्टू शिस्टम में डाजेस्ट्टू एंजाइम को स्रामडवित करता है हर्ट की गति को जो है यह बढ़ा देता है आशक्त अनुशार यह इसके इंप्रोटन काले है कि एक चीज़ जान देए जो ब्रेन है ब्रेन का जो लेयर की बाद बाद के थे जिसको मुझता रहे थे कि मेनेंजी मेनेंजी लेयर इसका बहुत इंपर्टिन है मेनेंजी लेयर तीन भाग होता है मेनेंजी में तीन लेयर होता है जिसको किताते हैं पी मेंटर आर्चिनवाइड मेंटर और डूरा मेंटर सबसे नीचे की तरफ डूरा मेंटर बीच में आर्चिनवाइड मेंटर और सबसे उपर की तरफ पी मेंटर यह लेयर के पार्ट है जो की ब्रेन को जो है कि रच्छा प कीश में यहीं पर यह बेंट्रिकिल पाया जाता है एक इस तरह से ब्रेंट के अंदर दसना पहिए जिसको आघते हैं बेंट्रिकिल बेंट्रिकिल फर्स चेकैन एंड थर्डेंट्रिकिल बेंटिकिल में क्या होता है, मस्तिष्फ का वह पार्ट होता है, जहां करकि । शीरस्ट्रो प्रॉइट का निर्माड लुटा है, को सेर्परो-प्रॉइट जो है क्या होता है, बहुत इसको मस्तिस्क को जो है का सकते हैं कि एक वाइटल बार्ट है जिसमें शुगर प्रोटीन इत्यादी पाये जाते हैं इसकी मस्तिस्क को पावर मिलता है इस पैनल कार्ण में भी राता है जब इसकी कमि होने लगती है तो व्यत्ति जो है स्पाइनल पेन होने लगता है कि आते हैं उसको समझ जीजिए जो यह पेंटिकिल से जो है जो से बनता है यह यह बनने के पाद जो है यह जो पुखा है कि हमने पताया कि तीन लेयर पाई दाता है पाई पी मेंटर दूर्सा अर्चिन वायड मेंटर और तीसरा है कि अधिन वैंटर के बीच में एक इसके अर्चिन वैंटर के बीच में अजिए एक स्पेस होता है जिसको सब आर्चिन वैंटर करते हैं और इसी में जो है से रखुरण स्पाइनल फ्रूइड जो है आता है और यह जो है चला जाता है कहां पर रिड की हंडी की बीच में जो नव गया है उसके साथ लगा हुआ चला जाता है या पुरे पुरे जाता है कि यह जो है कि अब आते हैं हम जो है कि ब्रेंट के बारे में हों गया हम आते हैं जाते हैं अब दूस्तरा जो है इस पाइनल कार्ड के लिए इसको पुरिया से समझी है आपको कि यहां से यह से गया है कि निचे तकाया है कि यहां से भी इस्याया है यह लिचे तकाया है घ्ष एष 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 अ लिचे जी यहां बर्यान frontier रव्पर्पra यहां प्रीया थाल poor brain खिक अब यहां पर आप दखिए यह हमारा इस्पाइनल कार्ड यह क्या है हमारा इस्पाइनल कार्ड है इसको लोग से सुनना तर्जू भी कहते हैं यह कहां तर्ड़थ है यह ड्यां को गया कि एक के आने इस्पाइनगय मत अबता है इता है इता है प्रसकेंग के इस्पाइब कर दो जो है टी है चार, पांच, छे, साथ, आट, एक, गूब, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, इसमें से ये जो है, इस तरह की रचना है लिगी रदी, ये सब क्या है, नर्व है, ये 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 नर्व है, सभी हिस्सों को जो है, क्या गर्दी है, डेबुरेट करती है, ये हमारे हाद का हिस्सा जो है यह कर आता है सी एक मतलब होता है सवीट्स कि सवाइकल सवाइकल परटिवरा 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 जो कि चंक्या में आठ निता है अब इसके बाद हम आते हैं यहां को भी आईए अब इसके बाद आते हैं एक दो तीन जार पांच छे शार आठ नौ दश ग्यार बाद इसको पता है यहां इसमें भी नविश्ट्राइब